नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरी चैनल में फिर से एक बार। मैं हूँ आपकी वही अंजलि। सामने बैठे रहो, दिल को करार आएगा। जितना देखेंगे तुम्हें उतना ही प्यार आएगा। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज की डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी बधाई हो। तो चलिए शुरू करते हैं। जिंदगी में डर की लहरों से भागकर नौका पार नहीं होती। अपने सपनों को पाने के लिए लड़ने वालों की कभी हार नहीं होती। किसी भी कार्य में एक्सपर्ट बनने के लिए एक ही तरीका है कि हर दिन प्रैक्टिस करते रहो। हमेशा याद रखना, अच्छे दिनों के लिए बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है। कड़ी मेहनत करो, माफ करना सीखो और फिर देखो कैसे आश्चर्यजनक चीजें होंगी आपके साथ। खुशी से काम करोगे तो खुशी और सफलता दोनों मिलेगी। इतिहास को स्कूल के टॉपर्स नहीं बल्कि जिद्दी लोग रचते हैं। विनर वो होता है जो बार-बार हारने के बाद एक और बार प्रयास करता है। चलता रहूंगा पथ पर, चलने में माहिर बन जाऊंगा, या तो मंजिल मिल जाएगी या फिर एक अच्छा मुसाफिर बन जाऊंगा। जो सच में कुछ पाना चाहता है वो उसे पाने के लिए आखिरी दम तक लड़ता रहता है। जिसने रातों से है जंग जीती, सुबह सूर्य बनकर वही चमकता है। मैं अलग पहचान बनाने में विश्वास रखता हूँ, तकलीफों में भी मुस्कुराने की आदत रखता हूँ, इसीलिए मैं हमेशा खुश रहता हूँ। जब ठोकरें खाकर भी ना गिरो तो समझ लेना कि दवाओं ने थाम रखा है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। तो दिन रहेगा शुक्रवार का दिन, विक्रम संवत 2078, महीना आषाढ़ का रहेगा। शुक्ल पक्ष की जो तिथि है वो आज षष्ठी तिथि बन रही है, जो कि सुबह के लगभग छः बजकर आठ मिनट तक चलेगी। और आगे जो है सप्तमी तिथि रहेगी, वो भी अगले दिन के चार बजकर छत्तीस मिनट तक चलेगी और इसके आगे अष्टमी तिथि बनी रहेगी। योग की बात कर लेते हैं तो परिघ योग बन रहा है, सुबह के नौ बजकर इकतालीस मिनट तक ये चलेगा। आगे जो है इसके शिव योग और उसके आगे सिद्ध योग बन रहा है। नक्षत्र की बात करें तो हस्त नक्षत्र रहेगा, अगले दिन के दो बजकर सैंतीस मिनट तक ये चलेगा और उसके आगे चित्रा नक्षत्र शुरू होगा। सूर्य उदय के समय की बात करें तो उसका टाइम रहेगा सुबह के पाँच बजकर तैंतीस मिनट पर। सूर्यास्त का टाइम रहेगा सात बजकर बीस मिनट शाम के। चंद्र उदय का टाइम रहेगा ग्यारह बजकर बाईस मिनट पर। चंद्रास्त का टाइम रहने वाला है ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर।
ऋतु रहेगी वर्षा ऋतु, चंद्र राशि रहेगी कन्या राशि। अब बात करते हैं शुभ समय की। तो शुभ समय रहेगा सुबह के सात बजकर सोलह मिनट से लेकर के ठीक नौ बजे तक। और जो राहु काल का जो समय है वो रहेगा सुबह के दस बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर के दोपहर के बारह बजकर छब्बीस मिनट तक ये चलेगा। याद रखिएगा कि राहु काल के समय किसी भी तरह का कोई भी शुभ काम जो है वो आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। तो चलिए अब जान लेते हैं आज के डेली राशिफल के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली रंग यानी कि लाल रहने वाला है और जो लकी नंबर है वो नंबर नौ बन रहा है आज का। सितारे कहते हैं कि आपकी राशि की महिलाओं के लिए आज का दिन बेहद खास और लाभदायक रहेगा। जिन बातों में आप जो हैं संतुलन अभी तक नहीं बना पा रहे थे, उन बातों में संतुलन आपके द्वारा बनाया जा सकता है। पर्सनल बातों के साथ साथ पारिवारिक और काम से रिलेटेड जीवन में भी आपको प्रगति नजर आ सकती है। घर के कामों में आप बड़े ही दिल से आप जो है हर काम को पूरा करते चले जाएंगे। मेहमानों का आज तांता आज आपके घर में लग सकता है। साथ ही में आज विभाग विभागाध्यक्षों के लिए भी समय बहुत ही बढ़िया है। और हाँ, आउटडोर खेलों के खिलाड़ियों के लिए रैंकिंग बढ़ने संबंधी उपलब्धि पाने का समय है, यानी कि रैंकिंग जो है वो आपकी बढ़ सकती है। आज जीवन में कोई अप्रत्याशित बदलाव भी देखने को मिल सकता है, जिससे आपको बहुत ही अच्छा लग सकता है और उसे स्वीकारना आपके लिए भाग्योदयदायक भी साबित हो सकता है। परिवार से रिलेटेड किसी इंपॉर्टेंट मुद्दे पर विचार विमर्श में आपकी सलाह को विशेष सहमति भी दी जा सकती है। वहीं आज पैसों का लेन देन करते समय सावधानी बरतनी होगी आपको, क्योंकि इस वजह से कुछ संबंधी भी खराब हो सकते हैं। समय के अकॉर्डिंगली अपने व्यवहार में बदलाव लाना बेहद ज़रूरी है आपके लिए। आज अनजान लोगों के साथ बिल्कुल भी कांटेक्ट से मत बढ़ाइए, वरना आपके साथ कोई धोखा हो सकता है या फिर कोई फ्रॉड वगैरह कुछ भी। वहीं आज युवाओं के लिए जो दिन है वो कठिनाइयों भरा रह सकता है, फिर भी आपकी समस्याओं का समाधान आपको मिल सकता है। अपने विचारों की को जो है सीमित मत रखिए, यानी कि उनका दायरा छोटा मत कीजिए, अपने सोचने के दायरे को ज़रा बढ़ाइए। कोई भी प्रकार के काम को पूरा करने के लिए गलत रास्ते पर चलने से बचना होगा, वरना आपके लिए भविष्य में नुकसानदायक साबित हो सकता है। तो नेकी की तरफ चलें, नेकी का रास्ता अपनाइए, आपके लिए बेहद बढ़िया रहेगा। अपनी सोच और विचार से ही आप अपने जीवन को आकार देते हैं, इस बात का ध्यान रहे।
निवेश करने के लिए आज का दिन बहुत ही अनुकूल रहा है और आज आपको इन्वेस्ट ज़रूर करना चाहिए। प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई रुका हुआ सरकारी काम जो है, वो आज फाइनल और कंप्लीट वगैरह हो सकता है। इसके साथ ही जिसकी वजह से जो है आर्थिक स्थितियाँ काफ़ी बेहतर भी बनती नजर आएँगी आपकी। घर के बड़े बुजुर्गों की सलाह और मार्गदर्शन पर उचित ध्यान दें। उनकी अवहेलना करना आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है। आज किसी बाहरी व्यक्ति के हस्तक्षेप की वजह से कुछ कार्य में व्यवधान आ सकते हैं, तो ज़रा इस बात को आपको संभालना होगा। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के बिजनेस और करियर की। आज उच्च अधिकारियों के साथ अच्छे रिलेशन आपको कोई सरकारी टेंडर या सरकारी संस्थाओं से रिलेटेड कोई बड़ा ऑर्डर दिलवा सकते हैं, लेकिन इस बात का भी ध्यान रखें कि मेहनत के अकॉर्डिंगली उचित परिणाम अभी हासिल नहीं हो सकते हैं। साथ ही में आज काम की जगह गलत लोगों का साथ देने की वजह से आप अपना बड़ा नुकसान कर सकते हैं, तो आपको गलत लोगों का साथ तो बिल्कुल भी नहीं देना है। पहले आप देख लें कि क्या वो सही हैं, अगर सही हैं तो आप उनका साथ बढ़ चढ़ कर दीजिएगा। इसी के साथ ही आज बदलते वातावरण की वजह से व्यवसाय से रिलेटेड नीतियों में भी बदलाव जो है वो करना पड़ सकता है, आपके लिए बहुत ज़रूरी रहेगा। इसलिए अपने काम के प्रति और भी ज़्यादा मनन और चिंता करने की ज़रूरत है। आज ऑफिस में स्थान परिवर्तन की स्थितियां भी बनी हुई हैं, जो कि सकारात्मक रहेंगी आपके लिए। नौकरी और व्यापार से रिलेटेड महिलाओं को उच्च पद की प्राप्ति हो सकती है, जिससे जो है घर में खुशी का माहौल बना रहेगा और आने वाले दिनों में भी बहुत ही बढ़िया कर पाएंगे आप। आज जो महिलाएं हैं स्पेशली वो काफ़ी आगे बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगी हर चीज़ में। करियर के लिहाज से देखा जाए तो वो भी दिन बहुत ही बढ़िया लग रहा है आपके लिए। स्टूडेंट जो हैं वो अपनी पढ़ाई में बिजी रहते नजर आएंगे और कई कई जो हैं वो अपने रिजल्ट का वेट कर सकते हैं। इसके साथ ही आगे बढ़ लेते हैं और बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में। लव लाइफ कहती है कि पति पत्नी में सहयोगात्मक व्यवहार रहेगा। फिजूल के प्रेम संबंधों में अपना समय बिल्कुल भी ज़ाया मत कीजिएगा। जिस व्यक्ति के प्रति आपका झुकाव बढ़ रहा है वो केवल आकर्षण है या नहीं है, इस बात को जानकारी रिलेशनशिप से रिलेटेड निर्णय लीजिएगा। यानी कि सबसे पहले आपको देखना होगा कि ये सिर्फ अट्रैक्शन ही है या फिर सचमुच में प्यार है। अगर सचमुच में है तभी आप रिलेशन को आगे बढ़ाइएगा, वरना आप रिश्ते को वहीं पर कंटिन्यू मत कीजिएगा प्लीज़। अपना भी समय बर्बाद मत कीजिए और उनका भी, इसलिए आप आगे बढ़ते जाइए। विवाह से रिलेटेड किए गए प्रयत्नों में आज सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। पति पत्नी के संबंध सामान्य रहेंगे। प्रेम प्रसंगों में किसी गलत फहमी की वजह से आज किसी के रिलेशन में दूरियां भी बन सकती हैं, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। कोई भी गलत फहमी ना होने पाए, सब कुछ पानी की तरह साफ हो, एक दूसरे को बताइए, साझा कीजिए ताकि कोई भी मिसअंडरस्टैंडिंग ना होने पाए आप दोनों में।
अब बात करते हैं आज के स्वास्थ्य की। स्वास्थ्य कहता है कि किसी भी मशीनरी का प्रयोग करते समय बहुत ज़्यादा सावधानी बरतने की ज़रूरत रहेगी। एसिडिटी और पेट की जलन आपको तकलीफ दे सकती है। बाहर का खाना, जंक फ़ूड वगैरह, फास्ट फ़ूड, ये सब चीज़ें मत खाइए। फ्राइड भोजन से दूरी बनाकर रखिएगा और जितना हो सके जो आपको है ग्रीन वेजिटेबल्स वगैरह, वो चीज़ें सब खानी चाहिए। साथ में आज अपनी प्रॉपर डाइट रखें। डायबिटीज़ वाले लोग जो हैं उनको ध्यान रखना होगा अपना। काम की दिक्कत की वजह से कई लोगों को शारीरिक और मानसिक थकान वगैरह रहेगी आज के दिन। समय समय पर उचित आराम लेना भी ज़रूरी है आपके लिए। तो चलिए अब अंत में बात कर लेते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो विशेष उपाय आज आपके बारे में कहता है कि आज आपको जो है दुर्गा कवच का पाठ अवश्य पढ़ना चाहिए। इसी के साथ ही अगर आप कवच का पाठ नहीं पढ़ना चाहते तो आप माँ भगवती के जो मंत्र हैं, ओम ऐंग ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे नमः, आप इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं, आपको बहुत अच्छा लगेगा। साथ ही में आज घर निकलते वक्त, घर से निकलते वक्त जो है आप अपने मस्तक पर माथे में हल्दी का जो तिलक है अगर आप वो लगा कर निकलेंगे तो सारा दिन आपकी बरकत बनी रहेगी और आपके हर काम चुटकियों में होते रहेंगे, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी इससे। और हाँ, इससे नेगेटिव ऊर्जा भी दूर रहती है इस तिलक से, कोई भी नेगेटिव ऊर्जा आपके इर्द गिर्द नहीं आएगी और माँ की कृपा बनी रहेगी। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।